नमस्कार, आज हम बात करेंगे लेडीज़ के बारे में या महिलाओं के बारे में और उनको होने वाली बीमारी के बारे में और उनकी जितनी भी बीमारियां हैं उसके बारे में एक ट्रीटमेंट है जिसका नाम बोलते हैं वो मैक्सिमम लेडीज़ एक ही चीज़ बोलते हैं, छी ये कौन करेगा। तो वो ट्रीटमेंट क्या है और वो क्यों इतना ज़रूरी है, पूरी जानकारी आज इस वीडियो में। स्वागत है आप सभी का mishraveda में और आज हम बात कर रहे हैं महिलाओं की बीमारी के बारे में। देखिए, हमारे पास जितनी भी लड़कियां, लेडीज़ या महिलाएं आती हैं वो सबसे ज़्यादा बीमार होती हैं। या आपके फैमिली में भी आप जब देखेंगे कि सबसे ज़्यादा बीमार कौन रहता है, अगर आप समझो पाँच या छः लोगों का आपका परिवार है और आप बैठ के देखिए तो कौन बीमार है, तो आप देखेंगे कि आपके जो घर में लेडीज़ डिपार्टमेंट है वो हमेशा बीमार रहेगा। जी हाँ, उन्हें कुछ ना कुछ तकलीफ होगी, कभी पीरियड्स की तकलीफ होगी, कभी मूड स्विंग होगा, कभी उनके बाल झड़ रहे होंगे, कभी बुखार आएगा, कभी कमजोरी लगेगी, कभी खून की कमी हो रही है, कभी पाचन की प्रॉब्लम, कुछ ना कुछ प्रॉब्लम होती रहती है। इसलिए कई हस्बैंड जो आते हैं या कई घर के मेंबर आते हैं वो आके बोलते हैं यार ये तो ना बीमारी का घर है या फिर ये ए टी बी है। ए टी बी मतलब ऑल टाइम बीमार, इसको जब देखो कुछ ना कुछ हुआ ही रहता है, एक भी दिन ऐसे नहीं उठता होता कि ये सुबह उठ के बोले कि मैं ठीक हूँ, ये बीमार ही रहती है। और कई बार वो चिढ़ने भी लगते हैं कि बस इसका तो नाटक है, ऑल टाइम बीमार ऐसे करके बोलती रहती है। तो चलिए सबसे पहले हम समझते हैं कि महिलाओं के शरीर में ऐसा होता क्या है जिनके कारण वो बार बार बीमार होते रहती हैं। देखिए, कोई भी लड़की, महिला या औरत जो है उसकी ज़िंदगी में तीन सबसे बड़े परिवर्तन होते हैं। जी हाँ, तीन सबसे बड़े चेंजेस होते हैं। सबसे पहला जो चेंज होता है वो है बारह साल, बारह या चौदह साल की उम्र के आसपास से पीरियड शुरू होना, ठीक, मासिक धर्म या फिर मासिक स्राव जिसे कहा जाता है, तो पीरियड्स आना, ठीक है, जिसे मराठी में पाळी यहाँ बोलते हैं, वो सबसे बड़ा परिवर्तन है। वरना बारह साल तक लड़के लड़कियां सब सेम है। बारह साल की उम्र से लेडीज़ या लड़कियों को पीरियड आना चालू होता है, ये सबसे बड़ा चेंज उनकी लाइफ में होता है। बहुत सारे हार्मोनल चेंज होते हैं, कई सारे बॉडी में चेंजेस होने के बाद पीरियड आता है। तो ये जो पीरियड आना शुरू होना है ये किसके कारण होता है? वात के कारण। जी हाँ, जैसे कि हमने पहले ही आपको बहुत बार बताया कि आयुर्वेद में हर बीमारी का इलाज वात, पित्त और कफ, इन तीन चीज़ों के ऊपर होता है। तो वात के ऊपर बहुत सारे वीडियो डाले, उसमें बताया कि वायु को आयुर्वेद में भगवान तक बोला गया है। तो शरीर में कोई भी गति होना, कोई भी चीज़ होना, वा गति गंधन योर्ति वात, एक सिंगल चीज़ का हिलना, एक सिंगल चीज़ का मूवमेंट होना, वो आप जो सोच रहे हैं, आपके जो हार्मोन सिक्रेट हो रहे हैं, शरीर में कुछ भी निकल रहा है, कुछ भी एक्टिविटी हो रही है, वो सबको कंट्रोल करने वाली चीज़ कौन है? वात। तो पीरियड आना वात के कारण। अब इस वात के कारण पीरियड आना, तो पहला लेडीज बॉडी किसके अंडर में रहती है? वात के अंडर में रहती है, ठीक, वात के कारण पीरियड आएगा। फिर ये पीरियड एक बार शुरू होगा तो हर अट्ठाईस दिन में, या आम बोलचाल की भाषा में कहें तो महीने में एक बार जरूर आएगा। वो भी किस दोष के कारण आएगा?
वात के कारण आएगा। इसलिए देखो पीरियड आने के पहले जो लेडीज़ है वो क्या कंप्लेंट करती हैं कि बहुत क्रैम्प होता है, पेट में दर्द होता है, मरोड़ होता है, बहुत ज़्यादा गैसेस होती है। कई लेडीज़ ये बोलती हैं कि उनको जो ब्रेस्ट है, जो उनका सीना है, या वहाँ पर उनको बहुत ज़्यादा भारीपन लगता है, बहुत ज़्यादा पेन होता है, कहीं को बैक पेन होता है या वाइट डिस्चार्ज होने लग जाता है, बहुत ज़्यादा चिड़चिड़ापन, गुस्सा, मूड स्विंग होना। तो ये सारी चीज़ें उथल पुथल जो हो जाती है पीरियड्स के टाइम पे या पीरियड आने के सात दिन पहले, जिसको पीएमएस बोलते हैं, और पीरियड जैसे ही हो जाता है सब बैलेंस हो जाता है। तो ये सब किसके अंडर में होता है? वात। पीरियड आना, वो सारे का सारा चेंजेस कौन कंट्रोल कर रहा है? वात। दूसरा सबसे बड़ा चेंज किसी भी लड़की या लेडीज़ की लाइफ में होता है वो है उनको जब गर्भ धारण होता है या जब भी उनको प्रेगनेंसी होती है, तो प्रेगनेंसी कंसीव करना, प्रेगनेंसी के वो नौ महीने जो गर्भ है वो पेट में रहना, बच्चा पेट में रहना और उसके बाद डिलीवरी होना, तो ये जो दूसरा बड़ा चेंजेस है इसमें भी सबसे ज़्यादा डोमिनेंट दोष कौन सा है? वात। और तीसरा सबसे बड़ा चेंज किसी भी लेडीज़ के बॉडी में या किसी भी महिला के शरीर में होता है वो है menopause होना या फिर जो पीरियड है, मासिक धर्म है, वो बंद हो जाना। ठीक, वो बंद होना भी क्यों होता है? वात के कारण। इसलिए आप सभी लेडीज़ को देखिए, जैसे ही पीरियड बंद होने का टाइम आता है, ठीक, जिसको मेनोपॉजल सिंड्रोम बोलते हैं, तो menopause के टाइम पे क्या होता है? बहुत ज़्यादा चिड़चिड़ापन आएगा, गुस्सा आएगा, अचानक से बॉडी फूल जाएगी, बहुत ज़्यादा बाल झड़ने लगेगा, ठीक है, बहुत ज़्यादा विचार आने लगेंगे, नींद नहीं आएगी, हड्डियों की तकलीफ, सिर दर्द, कमर दर्द, पाचन की तकलीफ, रोने का मन करेगा, बहुत ज़्यादा चिल्लाने का मन करेगा। इतने सारे जो हार्मोनल चेंजेस शारीरिक रूप से, मानसिक रूप से जो जो चेंजेस है वो भी किसके कारण होता है? वात के कारण। तो एक टाइप से हम ये बोल सकते हैं कि जो लेडीज़ का शरीर है या महिलाओं का जो शरीर है, किसी भी लड़की का जो शरीर है, वो पूरे का पूरा वात के जोन में ही रहता है, या उनकी पूरी ज़िंदगी के ऊपर जो सबसे ज़्यादा डोमिनेंट दोष है वो कौन है? वात। और थोड़ा डीप पे चलते हैं, आप लेडीज़ है क्यों, आप महिला है क्यों? वुमन शब्द का मतलब होता है जिसके पास वूम, गर्भ धारण करने की कैपेसिटी है, ठीक। इसलिए मेल और फीमेल मतलब आदमी और औरत में सबसे बड़ा अंतर क्या है? तो आदमियों में नौ आशय हैं, नौ आशय मतलब नौ अलग अलग द्वार हैं, और वही लेडीज़ में बारह आशय आयुर्वेद में बोले गए। मतलब उनके पास गर्भाशय, गर्भ धारण करने वाला जो आशय है वो एक, और जो उनका स्तन्य है, जो ब्रेस्ट है वो दो। तो ऐसे तीन आशय जो है वो लेडीज़ बॉडी में एक्स्ट्रा होते हैं। तो जो भी कोई लेडीज़ है उनकी पूरी की पूरी जो बॉडी है वो किस पे डिपेंड है? गर्भाशय के हेल्थ के ऊपर। इसलिए अब देखिए, जिस भी फीमेल का मेंस्ट्रुअल साइकिल अच्छे रहते हैं, ऑलमोस्ट 80 परसेंट से ज़्यादा उनको कोई तकलीफ नहीं होती।
पीरियड अगर टाइम पे आता है, प्रॉपरली ब्लीड होता है, कुछ इश्यूज नहीं है, तो उनको कोई तकलीफ भी नहीं होती है, उनका जो शारीरिक, मानसिक, बाकी सारे हेल्थ अच्छे होते हैं। अब वो गर्भाशय आता कहाँ है, या पूरे का पूरा जो फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम है वो कहाँ आता है, तो नाभि के नीचे। नाभि के नीचे कौन सी डोमिनेंट वायु है? अपान वायु, ठीक। तो वायु तो डोमिनेंट है ही, उसमें भी सबसे ज़्यादा डोमिनेंट वायु कौन सी है? अपान वायु सबसे ज़्यादा डोमिनेंट है। इसलिए जो लेडीज़ का बॉडी है, जो लड़कियों का या महिलाओं का जो शरीर है, वो पूरे का पूरा उनके शरीर पे वात का सबसे ज़्यादा इफेक्ट देखा जाता है। इसलिए मूड स्विंग होने से लेकर बाल झड़ना, चिड़चिड़ापन, बहुत ज़्यादा झुर्रियाँ आ जाना, पेट में क्रैम्प्स होना, पीसीओडी की जैसी तकलीफ होना, या गर्भाशय में गांठें हो जाना, फाइब्रॉइड्स हो जाना, या बहुत जल्दी एजिंग होना, बार बार कमर दर्द, घुटना दर्द। आपने लेडीज़ को भी बहुत ज़्यादा देखा होगा कि वो ऐसे करके झुकने लग जाती है। हड्डियों की बीमारी होना, ये सब फीमेल बॉडी में सबसे ज़्यादा होती है। तो अगर किसी भी लेडीज़ को या आपके घर पे कोई भी महिला है, लड़की है, और वो बार बार बीमार होते हैं और उन्हें सच में ठीक होना है, तो उसमें आयुर्वेद में बोला गया है कि एक प्रैक्टिस आप जरूर कीजिए। वो प्रैक्टिस क्या है? बस्तिरेव स्थितः सदा। ऐसे करके सुश्रुत जी ने कहा है कि वात की बीमारी हो, पित्त की बीमारी हो, कफ की बीमारी हो, इनके कॉम्बिनेशन की बीमारी हो, वात पित्त, पित्त कफ, कफ वात, या तीन के तीनों कंबाइन हो, ऐसे में नित्य बस्ती जरूर लेना चाहिए। नित्य बस्ती मतलब जहाँ से पेट साफ होता है उस जगह से जो आयुर्वेदिक औषधि होता है, आयुर्वेदिक तेल होता है, आयुर्वेदिक काढ़े होते हैं, उन बस्तियों को लेना। हम यहाँ पे कोई वाटर एनीमा या पानी वाले एनीमा की बात नहीं कर रहे, हम जो आयुर्वेद में जो बस्तियाँ बोली गई है उसकी बात कर रहे हैं। तो जैसे ही हम बोलते हैं कि कोई भी जो लेडीज़ आती है या हमारे पास कई पेशेंट्स हैं, कहीं किसी को सैक्रोइलाइटिस है, किसी को जॉइंट्स की तकलीफ है, किसी को नींद नहीं आती, बाल झड़ते हैं, ऐसे अलग अलग टाइप की चीज़। तो हम उनको बोलते हैं कि भाई इस तरह के पाउचेस मिलते हैं, कहीं कोई भी आयुर्वेदिक आपको जो क्लिनिक है वहाँ पे मिल जाएगा, सौ से लेके पाँच सौ रुपये तक या हज़ार रुपये, जो भी उसके अंदर कौन कौन से औषधि डाली है उस पर डिपेंड कर रहा है। इस तरह के पाउचेस होते हैं, आप पहले वमन या विरेचन करके एक क्लीनिंग करा लीजिए और रोज़ इस तरह के पाउच का एक बस्ती आप प्रैक्टिस करते रहिए। तो ये सब तो सुनते ही जैसे उनको पता चलता है कि जहाँ से पेट साफ हो रहा है वहाँ से तेल लेना है, उनका पहला रिएक्शन आता है, छी ये कौन करेगा, ये पीछे तेल डालना। और कई लोगों को तो ऐसे लगता होगा तुम आयुर्वेद वालों को कुछ काम धंधा है नहीं क्या, जहाँ देखो वहाँ पे तेल घी तेल घी, मतलब जहाँ जगह दिख गई, नाक में तेल, आँख में तेल, मुंह में तेल, शरीर में तेल, तेल खाना, घी खाना, तुमको तेल घी के अलावा कोई दिखता नहीं क्या। और ये सब तो ठीक था, अब तुमने पिछवाड़ा भी नहीं छोड़ा, वहाँ पर भी तेल घी की बात कर रहे हो।
इतना सारा तेल घी क्यों? क्योंकि वात का गुण क्या है? वात जो है वो बाय नेचर रूक्ष है। रूक्ष मतलब ड्राई। वात की सबसे बड़ी प्रॉपर्टी क्या है? सुखा देना। एक एग्जाम्पल जो मैं अपने वीडियो में बहुत बार आप सभी को बोलता हूँ कि आप गीला कपड़ा कैसे सुखाओगे? अगर बारिश हो रही है बाहर, आप गीला कपड़ा लाओगे, रख दोगे, पंखा चालू करोगे, सूख जाएगा कपड़ा पंखे की हवा से। क्यों सूख गया? वो जो हवा थी वो हवा के अंदर ताकत है किसी भी चीज़ को सुखा देने का। तो ये जो हवा, अब हमारा शरीर और ब्रह्मांड कोई अलग चीज़ नहीं है। जो चीज़ें ब्रह्मांड में है वही हमारे शरीर में है, जो हमारे शरीर में है वही ब्रह्मांड में है, ऐसा आयुर्वेद में कहा गया है। तो सब की सब चीज़ें किससे बनी है? पांच महाभूत से, आकाश, वायु, अग्नि, जल, पृथ्वी। ठीक है, तो इसमें से जो वायु है उसका काम है कोई भी चीज़ को सुखा देना या फिर ड्राई कर देना या फिर डीजनरेट करना। आप और मैं जब भी हम बूढ़े होंगे और बूढ़े होकर जब हमारी मृत्यु होगी, शरीर खत्म होगा, तो वो किसके कारण खत्म होगा? वात के कारण। तो वात के अंदर शक्ति है किसी भी चीज़ को ख़त्म कर देने की। इसलिए लेडीज़ बॉडी में क्योंकि वात सबसे ज़्यादा डोमिनेंसी देखी जाती है, इसलिए उनको सबसे ज़्यादा वायु के रोग होते रहते हैं। बहुत बार उनको क्रैम्प्स आते रहते हैं, बहुत बार घुटना दर्द, जो भी बाल झड़ना वड़ना, पीसीओडी होना, पीरियड्स टाइम पे ना आना, पिंपल्स बहुत ज़्यादा होना, ऐसे हज़ार तरह की तकलीफें देखने मिलती हैं। तो उस तकलीफ से बचने के लिए आपको नित्य बस्ती करना चाहिए या डेली शाम को खाना खाने के बाद आपको 30 से 40 एम एल या 60 एम एल के तेल की बस्ती लेना चाहिए। तो ये स, ये चीज़ सुनते ही कुछ या कई लेडीज़ का ऐसे नेचर रहता है, छी ये कौन करेगा? आप करेंगे, क्योंकि आपको वायु की तकलीफ हो रही है। और जैसे हम डेली ब्रश करते ही है ना, उस टाइम पे तो हम नहीं बोलते छी रोज कौन ब्रश करेगा, रोज कौन ओरल हाइजीन मेंटेन करेगा। आप क्यों ब्रश करते हैं? क्योंकि मुंह से दुर्गंध ना आए, आपके दांत खराब ना हो, आपके मसूड़े खराब ना हो, आप लंबे समय तक आपके दांत सुरक्षित रहे, ओरल हेल्थ आपकी अच्छी रहे, इसलिए आप ब्रश करते हैं, डेली करते हैं, बिना किसी के बोले करते हैं। सुबह उठते ही सबसे पहले ब्रश ले लेते हैं, उसके अंदर कोई पेस्ट लगाते हैं, पहले मुंह साफ करते हैं। ठीक वैसे ही आपने अभी समझ लिया होगा कि आपको जब पीरियड आएगा तब वात होगा, हर महीने में जो पीरियड आएगा वो किसके कारण होगा? वात के कारण। गर्भधारण होना, प्रेगनेंसी होना, डिलीवरी होना वात के कारण। जब आपका menopause होने लग जाएगा, मतलब पीरियड बंद होने लग जाएगा, और पीरियड बंद होने के बाद से लेकर आप जितने भी टाइम तक जिंदा रहोगे, 20 साल, 50 साल, 100 साल, 200 साल, जितना भी जिंदा रहोगे, वो पूरे का पूरा जो काल है आप वात के अंदर में गुजारने वाले हो। और आपको शरीर में कहीं भी दर्द होगा तो दर्द क्यों होता है? वात के कारण। बिना वायु के कारण आपके शरीर में दर्द नहीं हो सकता, बिना वायु के कारण आपके घुटने खराब नहीं होंगे, बिना वायु के कारण आपके गर्भाशय में गांठें नहीं होंगी। उन सबको रोग पैदा करने की ताकत किस में है? वात में।
इसलिए अगर आप नित्य बस्ती करते हैं, नित्य बस्ती कब करना है, एक बार आप वमन या विरेचन करके शरीर की शुद्धि कर लीजिए। अब अष्टांग हृदय या अष्टांग संग्रह नाम का जो ग्रंथ है वो आप पढ़ लीजिए, उसमें वो क्या बोलते हैं कि शरीर को हर तीन तीन या चार चार महीने में शुद्ध करते रहो। क्यों क्लीन करते रहो? क्योंकि जो मल है, जो टॉक्सिन्स है, अगर वो इकट्ठा होते गए तो इकट्ठा हो हो के आपके शरीर को डिस्ट्रॉय कर देंगे। आपके शरीर को क्लीनिंग करते रहो और एक बार शरीर साफ हो गया फिर उसको मेंटेन करने के लिए नित्य बस्ती की प्रैक्टिस कीजिए। जिन दिनों में पीरियड्स आएंगे उन दिनों में आप बस्ती मत कीजिए। बाकी आप रोज़ शाम को खाना खाने के बाद 30 से 40 एम एल अगर तेल का नित्य बस्ती करते हैं तो आप देखेंगे उम्र के कारण जो आपको बाल झड़ना, घुटना दर्द, पीरियड की तकलीफ या फिर वहाँ पे गांठें होना, जो भी डीजनरेटिव बीमारियाँ होती है, झुर्रियाँ आना, अर्ली एजिंग होना, ऐसे करके जो हज़ार तकलीफें होती हैं उनसे आपका शरीर बचा रहेगा। और आप स्वस्थ रहोगे तो आपकी फैमिली स्वस्थ रहेगी। आप अपना एनर्जी, टाइम जो कुछ है अपनी फैमिली पे, उनको अच्छा रखने पे फोकस कर पाओगे। तो सारे स्वस्थ की जो आपकी जो कुंजी है वो आती है तेल पे। तो हर लेडीज़ को, हर फीमेल को पीरियड के दिन छोड़ के बाकी सभी दिनों में नित्य शरीर पे तेल मालिश करना, जब जब आप बाल धोते हैं उस टाइम पे बाल पे तेल लगाना। अगर आप डेली बस्ती करते हैं तो आपकी लाइफ इतनी स्मूथ जाएगी कि आपको पता भी नहीं चलेगा बीमारी नाम की चीज़ क्या होती है। तो ऐसे करके ऑयल के पाउचेस मिलते हैं, कोई भी आयुर्वेदिक शॉप से आप ले सकते हैं। अब हर एक फीमेल के लिए अलग-अलग टाइप का तेल होगा। किसी के लिए तिल का तेल अच्छा होगा, किसी के लिए नारियल तेल अच्छा होगा, किसी के लिए बला अश्वगंधा आदि, बला गुरुच आदि, पीपल आदि, ऐसे करके बहुत सारे नारायण तेल, महानारायण तेल, आयुर्वेद में हजारों तेल है। तो आप अपने नज़दीकी आयुर्वेदिक जो डॉक्टर हैं उनको दिखा लीजिए, उनसे चेकअप करा लीजिए और उस हिसाब से कौन सा तेल आपके लिए अच्छा है उसकी प्रैक्टिस करना चालू कर लीजिए। या इस तरह के जो पाउचेस आएंगे 100 से 500 के बीच में जो भी, वो पाउचेस लेके बस्ती की प्रैक्टिस कीजिए। रोज़ नहीं कर सकते तो सैटरडे संडे ऐसी प्रैक्टिस करना चालू कीजिए। और आप देखेंगे कि वायु अगर आपकी कंट्रोल में है तो बाकी सारे डिसऑर्डर, चाहे वो आपको गांठें हो रही हो, क्रैम्प हो रहा हो, घुटनों का तकलीफ हो, बाल झड़ना हो, फेस के पिंपल्स हो, ऐसी सारी बीमारियों से आप लंबे टाइम तक बचे रहोगे। ज़्यादा से ज़्यादा एक और चीज़, चरक संहिता में सबसे ज़्यादा रोग बोले गए हैं वेग धारण के कारण। मतलब जो नेचुरल अर्जेस होती हैं, जैसे कि यूरिन है, लैट्रिन है, मतलब पेशाब है, अपान वायु का प्रेशर लगा रहे हैं, या फिर मोशन जैसे लग रहा है कि भाई शौचालय जाना है बट कोई जगह नहीं है, तो ये सबसे ज़्यादा जो रोक के रखने की आदत है वो मैक्सिमम लेडीज़ में देखी जाती है। मेल्स के कई बार हम देखते हैं कि ठीक है कुछ नहीं तो वो ओपन जगह पे भी जाके पेशाब पेशाब कर लेते हैं। लेडीज़ के साथ क्या होता है कि ज़बरदस्ती वो यूरिन को, गैस को, अपान वायु को, मल को, इन सबको रोक के रखती है। या भूख लगी है तब खाते नहीं, जब भूख नहीं तब खाते हैं। और इस तरह जो वेग है, अधारणीय जो चीज़ें हैं, मतलब अधारणीय मतलब ऐसी चीज़ें जिनको रोकना चाहिए उनको ज़बरदस्ती रोकते हैं, उसके कारण सबसे ज़्यादा रोग होते हैं, ऐसे चरक संहिता में लिखा है। इसने श्लोक की शुरुआत ही वैसे करते हैं, न वेगांधारी है।
कभी भी नेचुरल वेगों को रोको मत। तो लेडीज़ में सबसे ज़्यादा ये चीज़ें देखी जाती है और उसके कारण सबसे ज़्यादा खराब दोष कौन सा होता है? वात। उस वात के लिए भी अगर उसको कंट्रोल करना है तो बस्ती सर्वश्रेष्ठ चिकित्सा है। तो आज का वीडियो ये था, छी कौन करेगा, तो ये आपको ही करना है। जैसे आप अपने दांतों की सफाई करते हैं, टंग क्लीन करते हैं अपनी ओरल हेल्थ को अच्छी रखने के लिए, वैसे एक ओवरऑल हेल्थ को अच्छी रखने के लिए नित्य बस्ती की प्रैक्टिस आप जरूर कीजिए। इसलिए सुश्रुत जी बोलते हैं बस्ती रेव हितः सदा, कि बस्ती हमेशा फायदेमंद रहेगी। तो ये वीडियो था स्पेशली लेडीज़ के लिए जो सबसे ज़्यादा बीमार रहती है और उसके कारण उनकी फैमिली भी परेशान रहती है। इस एडवाइस को फॉलो कीजिए, एक महीने फॉलो कीजिए और बताइए कि आपको कैसे लगता है। ये वीडियो कैसे लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए और ऐसे कौन से टॉपिक पर आप वीडियोस देखना चाहते हैं वो भी कमेंट करके बोल सकते हैं। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें।